नमस्ते दोस्तों, welcome back to my channel Lifeline with Silvi. और जैसे कि मैंने अपनी पिछली वीडियो में बताया था, आज मैं बहुत ही चटपटी एक चटनी लेके आई हूँ।
नोट करते हैं आज के इंग्रेडिएंट्स।
तो
पहले हमें चाहिए होगा इमली का पल्प। आप इमली का पल्प घर पे भी तैयार कर सकते हैं, नहीं तो रेडीमेड भी मिलता है, आप यूज़ कर सकते हैं। 2.5 से 3 चम्मच गुड़, बनाना अगर है तो आप डाल सकते हैं, स्किप भी कर सकते हैं। खजूर 4 से 5 कटी हुई, थोड़ा सा पुदीना, 1 चम्मच सौंफ, आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच अजवाइन, काली इलायची आधी, 2 हरी इलायची, 2-3 लौंग, थोड़ा सा हींग, थोड़ी सी लाल मिर्च, थोड़ी ही काली मिर्च, नमक। और मैं तो ये बनाऊंगी चटनी 1 चम्मच देसी घी में। आप देसी घी ना लेके आप कुछ कोई और ऑयल भी ले सकते हैं अपनी पसंद का। तो बने रहिए मेरे साथ in the making of the chutney. हम पहले एक पैन गरम कर लेंगे। उस पैन में हम डालेंगे देसी घी 1 से 1.5 चम्मच, जो मैंने बताया आपको। You can skip देसी घी और कोई और भी घी आप डाल सकते हैं, ऑयल डाल सकते हैं। हम पहले मसाले बताए हैं वो डालेंगे। हम ये सब सिर्फ ये हमने मसाले डाल दिए हैं, साथ में ही इमली का पल्प भी डाल दिया है। और मैं डालूंगी, साथ में डालूंगी मैं गुड़। और उसमें हमें 1 से 1.5 कप पानी चाहिए होगा। इसे हमें प्रॉपरली पकाना है। अब इसे तेज सेक पे ही रखेंगे और इसे मेल्ट करेंगे। इसमें हम खजूर भी ऐड कर देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। और अभी हम इसको, ये जैसे जैसे आप देखेंगे टाइम होगा भी मिक्स हो जाएगा। सो अभी हम वेट करेंगे। ये देखिए अब इसमें बॉयल आने लग गया है। अब इसे 5 से 7 मिनट हमें ऐसे ही रहने देना है और इसे पकने भी देना है और थोड़ा रिड्यूस भी हो जाएगा। ये 5 से 7 मिनट हो चुके हैं और अब देखिए इसकी कंसिस्टेंसी, बस ये ऑलमोस्ट रेडी है।
तो बिल्कुल तैयार है। लीजिए हमारी चटपटी चटनी जो आप इंजॉय कर सकते हैं अपने फेवरेट स्नैक के साथ। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो सब्सक्राइब कीजिएगा मेरे चैनल को, बेल आइकन पे ज़रूर क्लिक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। Thank you so much from आपकी दोस्त।